क्या दोस्तों आपको पता है पैट गेलसिंजर किस कंपनी के नए सीईओ बने हैं? भारत देश की पहली स्वदेशी ड्राइवरलेस मेट्रो कार का उद्घाटन किसने किया है? एबोला वैक्सीन का भंडार किस देश में स्थापित किया जाएगा? ऐसे ही तेरह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 17 जनवरी 2021 का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। क्वालिटी की दृष्टि से सुपर से भी ऊपर यह वीडियो लास्ट तक देखे। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए बिना वक्त गवाए हम स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन, भारत की पहली स्वदेशी ड्राइवरलेस मेट्रो कार का उद्घाटन किसने किया है? भारत देश की पहली स्वदेशी ड्राइवरलेस मेट्रो कार का उद्घाटन हमारे देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है राजनाथ सिंह। और राजनाथ सिंह बोले तो हमारे वर्तमान केंद्रीय रक्षा मंत्री। और अत्याधुनिक ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेनों का निर्माण कहां किया जा रहा है? तो याद रखो हमारे Bharat earth movers limited Bengaluru विनिर्माण सुविधा में इसका निर्माण किया गया है। और देश की पहली स्वदेशी ड्राइवरलेस मेट्रो कार की विशेषताएं देखें तो ये स्टेनलेस स्टील से बनी है। किन से बनी है? स्टेनलेस स्टील से बनी है। और छह कारों वाली इस मेट्रो ट्रेन में 2280 यात्रियों को ढोने की क्षमता है। और मुंबई महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण यानी कि एमएमआरडीए की एमआरएस वन परियोजना के लिए कुल 576 कारों के निर्माण का ऑर्डर हमारे बीईएमएल को मिला है और जनवरी 2024 तक इनकी आपूर्ति शुरू हो जाएगी। और जब यहां हम बात करते हैं बीईएमएल की तो इसका पूरा नाम क्या होता है? भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड। तो भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन है? दीपक कुमार होता। क्या नाम है? दीपक कुमार होता वर्तमान में बीईएमएल लिमिटेड के अध्यक्ष एवं मैनेजिंग डायरेक्टर है। बेंगलुरु में एरोस्पेस असेंबली हैंगर का डिजाइन उद्घाटन किसने किया है? तो इसका उद्घाटन भी हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया। तो दोस्तों इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन, पैट गेलसिंजर निम्न में से किस कंपनी के नए सीईओ बने हैं? पैट गेलसिंजर हाल ही में इंटेल कंपनी के नए सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन गए हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है इंटेल। और आपने इंटेल कंपनी का नाम तो सुना ही होगा, क्योंकि हमारी जो कंप्यूटर सिस्टम है, हमारा पर्सनल कंप्यूटर है, इसका जो सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसमें जो मदरबोर्ड होता है, इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ होता है, वो इंटेल कंपनी का ही ज्यादातर होता है। तो दोस्तों, इंटेल कंपनी के नए सीईओ बन गए हैं पैट गेलसिंजर। और इंटेल ने पैट गेलसिंजर को फरवरी 15 2021 से, यानी कि 15 फरवरी 2021 से अपने नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी कि पैट गेलसिंजर 15 जनवरी को अपना चार्ज संभालने वाले हैं। यह है पैट गेलसिंजर। लेकिन पैट गेलसिंजर ने किसका स्थान लेंगे? तो याद रखो, पैट गेलसिंजर स्थान लेंगे बॉब स्वान का। यह है बॉब स्वान। और जब बात करते हैं इंटेल कंपनी की, तो इंटेल कॉर्पोरेशन की बात करें, इंटर, इंटेल कॉर्पोरेशन दुनिया की सबसे बड़ी सेमीकंडक्टर कंपनी है। इंटेल ने ही सबसे पहले माइक्रो प्रोसेसर बनाना चालू किया। इंटेल की स्थापना 18 जुलाई 1968 को हुई और इंटेल कंपनी का हेडक्वार्टर अमेरिका के कैलिफोर्निया के सांता क्लारा में स्थित है। और इंटेल के स्थापक दो व्यक्ति हैं, एक है रॉबर्ट नॉइस और एक है गॉर्डन मूर। दोनों ने मिलकर इंटेल की स्थापना की थी। दोस्तों, कैसा फील हो रहा है आपको? हमारे इस वीडियो की कंटेंट और क्वालिटी कैसी लगती है? अच्छी लगती है तो आपके दोस्तों को इस वीडियो के लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में अमेरिकी सरकार ने चीन की किस कंपनी को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया है? अमेरिकी सरकार ने हाल ही में चीन की शाओमी और इनके साथ साथ China National Offshore Oil Corp, इन दोनों कंपनियों को अमेरिकी सरकार ने ब्लैक लिस्ट में डाल दिया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए और बी दोनों। हमारा सही आंसर बन जाता है ऑप्शन डी। और यह शाओमी क्या है? शाओमी एक चाइना मोबाइल कंपनी का नाम है। एक वक्त था जब एप्पल को भी पीछे छोड़कर शाओमी टॉप बन गई थी मोबाइल के विक्रेता में। तो देखो, अमेरिकी सरकार ने चीन की स्मार्टफोन कंपनी शाओमी कॉर्पोरेशन और चीन की तीसरी सबसे बड़ी नेशनल ऑयल कंपनी जिसका नाम है China National Offshore Oil Corp को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया है। अच्छा, अमेरिकी सरकार ने जब ब्लैक लिस्ट में यह दोनों कंपनियों को, शाओमी और यह एक ऑयल कंपनी, दोनों को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया है, तो क्या असर पड़ेगा?
ब्लैक लिस्ट में आने के बाद अमेरिकी निवेशकों को ब्लैक लिस्टेड चाइनीज कंपनियों में अपनी जो हिस्सेदारी है वो खत्म करनी होगी। यानी कि अमेरिकन इन्वेस्टर है वो इस तरह की ब्लैक लिस्ट वाली कंपनियों में अपनी इन्वेस्ट नहीं कर सकते। और अमेरिका की बात आती है तो अमेरिका के नवनिर्वाचित हाल ही में राष्ट्रपति कौन बनने जा रहे हैं? जो बाइडेन। और अमेरिका की उपराष्ट्रपति कौन बनने जा रही है? कमला हैरिस। यह बेसिक इंफॉर्मेशन तो पता ही है, लेकिन आज कुछ नए फैक्ट की चर्चा कर लें। संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के बीच उनचास अंश उत्तरी अक्षांश सीमा रेखा बनती है, यानी कि 49 अंश सेल्सियस उत्तरी अक्षांश सीमा रेखा बनती है कनाडा और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच। और ग्रेट लेक और सेंट लॉरेंस नदी संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के बीच सीमा रेखा के रूप में भी कार्य करती है। तो यह दोनों नदियों का नाम भी आपको याद रखना है, ग्रेट लेक और सेंट लॉरेंस। चौथा क्वेश्चन, एस फोर हंड्रेड के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? एस फोर हंड्रेड जो विश्व की सबसे बेहतरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, जो हम रूस देश से खरीदने जा रहे हैं, और इसीलिए यह क्वेश्चन सुर्खियों में आया है। और खास तौर पर क्लास वन टू की Examination में इसी पैटर्न के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। और यहां हमें दोनों सेंटेंस को ध्यान से पढ़ना होगा। तो चलिए पढ़ते हैं। एस फोर हंड्रेड यह दुनिया का सबसे बेहतरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, बिल्कुल सही है, जो हम रूस देश से खरीदने जा रहे हैं। और एस फोर हंड्रेड की डील के लिए ट्रंप प्रशासन तुर्की पर प्रतिबंध लगा चुका है, बिल्कुल सही है। और हमारे पर भी, यानी कि हमारे भारत देश पर भी इस तरह का प्रतिबंध लगाया जा सकता है। यानी कि यहां कौन सा कथन सही है? उपर्युक्त दोनों। हमारा आंसर बन जाता है एक और दो, दोनों सेंटेंस सही है। और हाल ही में यह क्वेश्चन सुर्खियों में क्यों आया? क्योंकि रूस के साथ missile defence system S four hundred की 5.5 अरब डॉलर की डील पर अमेरिका जल्द ही भारत पर प्रतिबंध लगा सकता है, इसलिए यह क्वेश्चन सुर्खियों में आया। और एस फोर हंड्रेड की ऐसी ही डील के लिए ट्रंप प्रशासन तुर्की पर प्रतिबंध लगा चुका है। और यह सिस्टम एक साथ 36 मिसाइलों को मार गिराने में सक्षम है, यानी कि इस तरह की मिसाइल डिफेंस सिस्टम है तकरीबन 36 मिसाइलों को एक साथ मार गिराने में भी सक्षम है, जो हम रूस देश से खरीदना चाहते हैं। और जब बात करते हैं रूस देश की, तो आप मैप में देखिए, यह है रूस, जिसके अगल-बगल में Finland, Belarus, Ukraine, Kazakhstan, Mongolia और चाइना जैसे देश स्थित है। रूस की कैपिटल का नाम है मॉस्को और रूस के वर्तमान राष्ट्रपति है व्लादिमीर पुतिन। रूस के प्रधानमंत्री है मिखाइल मिशुस्टिन और रूस की करेंसी है रूसी रूबल। और रूस की संसद का नाम क्या है? ड्यूमा। और जापान की संसद का नाम क्या है? डायट।
पांचवा क्वेश्चन, निम्न में से किस मंत्रालय ने ई गवर्नेंस के लिए स्कोच चैलेंजर पुरस्कार जीता है? हाल ही में दोस्तों जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने ई गवर्नेंस के लिए स्कोच चैलेंजर पुरस्कार जीता। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने यह पुरस्कार जीता। लेकिन एक सिंपल सा क्वेश्चन यह भी बन सकता है, ई गवर्नेंस के लिए स्कोच चैलेंज पुरस्कार को स्वीकार किसने किया? जनजातीय मामलों के मंत्रालय के मंत्री कौन है? अर्जुन मुंडा ने यह पुरस्कार को स्वीकार किया। और मंत्रालय को यह पुरस्कार आईटी नीट की पहल और दूसरे परिवर्तनकारी कार्यों के लिए दिया गया है। इन परिवर्तनों से मंत्रालय में कार्य कुशलता में सुधार हुआ है। ओके, और जब बात करते हैं जनजातीय मामलों के मंत्रालय की, तो इनसे जुड़े यह फैक्ट आपको हमेशा के लिए याद रखने चाहिए, वो हाल ही में करंट अफेयर में थे। क्या? ट्राइब्स इंडिया शोरूम आदिवासी लोगों की आजीविका को बढ़ावा देने के लिए ट्राइफेड जनजातीय मामलों के मंत्रालय की एक पहल है। क्या? Tribes India showroom. और कोविड 19 महामारी के चुनौतीपूर्ण समय में जनजातीय आय बढ़ाने के लिए ट्राइब्स इंडिया ऑन व्हील भी लॉन्च किया गया था हमारे जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने। और इसी दो बात को लेकर भी हमारा यह मंत्रालय सुर्खियों में आया था, वो मैंने आपको बताया था। छठा क्वेश्चन, हाल ही में पुरातत्वविदों ने किस देश में विश्व की सबसे पुरानी गुफा कला की खोज की है? इमेज में देख सकते हैं दोस्तों, एक गुफा कला और वहां पर सुअर का इस तरह का पेंटिंग हाल ही में मिला है, तकरीबन 45,000 साल पुराना है और यह विश्व की सबसे पुरानी गुफा कला मानी जाती है। खोज की गई है इंडोनेशिया देश में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है इंडोनेशिया। और यहां आप इस केव्स को भी देख सकते हैं और जो पेंटिंग मिली है वो भी आप यहां देख सकते हैं। यह चित्र इंडोनेशिया में कहां पाया गया है? यह चित्र, यह चित्र इंडोनेशिया में कहां पाया गया है? सुलावेसी द्वीप पर। लेकिन सुलावेसी द्वीप पर एक सुदूर घाटी में लियांग टोडोंगे गुफा में, इमेज में देख सकते हैं, यह है लियांग टोडोंगे गुफा, यहां पर यह चित्र को पाया गया। और लियांग टोडोंगे गुफा में किसको चित्रित किया गया है? मैंने बताया हाल ही में आपको, एक जंगली सुअर को चित्रित किया गया है। यह देखिए, इस तरह के जंगली सुअर को चित्रित किया गया है। और सुलावेसी जंगली सुअर चित्रकला की बात करें तो इनसे जुड़े हुए और भी दो क्वेश्चन Examination की पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यह चित्रकारी कम से कम कितने वर्ष पुरानी है? तकरीबन 45,500 वर्ष पुरानी है यह पेंटिंग।
और यह चित्रकारी में कौन से रंग का उपयोग किया गया है? लाल गेरुए रंग का उपयोग किया गया है इस पेंटिंग को बनाने में। कहां पर मिली है? इंडोनेशिया में। और चूना पत्थर की गुफाओं में निर्मित रॉक कला को कभी-कभी कैल्शियम कार्बोनेट जमा यानी कि गुफा पॉपकॉर्न एक मेथड है, तो इनके यूरेनियम श्रृंखला विश्लेषण का उपयोग करके दिनांकित किया जा सकता है। यानी कि कितने साल पुरानी यह पेंटिंग है इसका पता लगाने के लिए इस पद्धति का उपयोग किया जाता है। कौन सी? कैल्शियम कार्बोनेट जमा, जिसका एक सेम वर्ड्स है गुफा पॉपकॉर्न। और भारत ने किसके साथ नौसैनिक अभ्यास समुद्र शक्ति का आयोजन किया था? तो यहां भी हमारा आंसर बनेगा इंडोनेशिया। जब इंडोनेशिया की बात आती है तो इंडोनेशिया के भारत के जो संबंध है इसमें एक नौसैनिक अभ्यास भी है जिसका नाम है समुद्र शक्ति। किस देश के साथ आयोजित किया जाता है? इंडोनेशिया। और समुद्र शक्ति अभ्यास का आयोजन कहां किया गया हाल ही में? दोस्तों पिछले साल बंगाल की खाड़ी में यह समुद्र शक्ति अभ्यास का आयोजन किया गया था। और जब बात करते हैं इंडोनेशिया की, इंडोनेशिया की कैपिटल का नाम क्या है? जकार्ता। लेकिन जकार्ता की बात करें तो रिसर्च के अनुसार आने वाले साल 2050 तक इसका एक बड़ा हिस्सा पानी में पूरी तरह डूब जाएगा। जकार्ता सिटी का एक बहुत बड़ा हिस्सा दोस्तों पानी में डूब जाने की संभावना है और इसीलिए इंडोनेशिया को अपनी कैपिटल भी बदलनी होगी। और इंडोनेशिया की करेंसी है इंडोनेशियन रुपया। और इंडोनेशिया के राष्ट्रपति कौन है? जोको विडोडो। और इंडोनेशिया देश दुनिया का चौथा सबसे अधिक आबादी वाला और दुनिया में सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला देश भी है। सातवां क्वेश्चन, भद्रावती में त्वरित कार्रवाई बल के लिए एक नए बटालियन भवन की आधारशिला किसने रखी है? भद्रावती में हाल ही में क्विक रिस्पॉन्स एक्शन फोर्स, इसके लिए एक नई बटालियन भवन की आधारशिला हमारे गृह मंत्री अमित शाह ने रखी। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है अमित शाह। और गृह मंत्री अमित शाह दो दिन के कर्नाटक के दौरे पर थे और उन्होंने भद्रावती में त्वरित कार्रवाई बल के एक नए बटालियन भवन की आधारशिला रखी है। और भी कुछ उद्घाटन या तो शिलान्यास किया गया। कौन कौन सी बात सामने आई? तो उन्होंने, अमित शाह जी ने बंगलुरु में आपातकालीन सहायता प्रणाली वाहनों को भी हरी झंडी दिखाकर रवाना किया, इमेज में देख सकते हैं। और बेंगलुरु और विजयपुरा में पुलिस कर्मियों के आवासीय परिसर का भी वर्चुअली उद्घाटन किया है हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने। और जब बात करते हैं बंगलुरु सिटी की, तो बेंगलुरु बोले तो कर्नाटक की कैपिटल, और बेंगलुरु का उपनाम है भारत की सिलिकॉन वैली। और पुराणों में इस स्थान को कल्याणपुरी या कल्याण नगर के नाम से जाना जाता था। किसको? बेंगलुरु को। और आधुनिक बेंगलुरु की स्थापना सन 1537 में विजयनगर साम्राज्य के दौरान हुई थी।
टीपू पैलेस व किला बंगलुरु के प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से है, इमेज में आप देख सकते हैं। और उत्तर बेंगलोर के राजाजी नगर में स्थित कृष्ण और राधा का मंदिर दुनिया का सबसे बड़ा इस्कॉन मंदिर है और इस मंदिर का शंकर दयाल शर्मा ने सन उन्नीस सौ सत्तानवे में उद्घाटन किया था, क्योंकि उस वक्त शंकर दयाल शर्मा हमारे भारत देश के राष्ट्रपति थे। आठवां क्वेश्चन, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा इबोला वैक्सीन का भंडार किस देश में स्थापित किया जाएगा? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इबोला वैक्सीन का एक भंडार स्थापित किया जाएगा स्विट्जरलैंड देश में, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है स्विट्जरलैंड। और एबोला वैक्सीन की बात करें तो कोविड 19 की तरह ही एबोला एक गंभीर बीमारी है। इसको ध्यान में रखते हुए डब्ल्यू एच ओ ने एक कदम उठाया है कि इसका एक भंडार स्थापित किया जाना चाहिए और स्थापित किया जाएगा स्विट्जरलैंड में। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा इबोला वैक्सीन का भंडार स्विट्जरलैंड में स्थापित किया जाएगा और इसमें इबोला वैक्सीन के तकरीबन पचास हजार डोर डोज आरक्षित किए जाएंगे। और जब वैक्सीन की बात आती है तो इसके लिए तीन महत्वपूर्ण एजेंसी ने इसमें हेल्प की है। एक है doctors without borders, doctor without border, दूसरा है यूनिसेफ और तीसरा है international federation of red cross जैसे अंतरराष्ट्रीय संस्थानें भी इस कार्य में विश्व स्वास्थ्य संगठन की सहायता करेंगे। और इबोला वैक्सीन का भंडार तैयार करने का उद्देश्य क्या है? भविष्य में इबोला प्रकोपों से निपटना। वैक्सीन भंडारण के लिए वित्तीय सहायता किसके द्वारा प्रदान की जाएगी? वैश्विक वैक्सीन गठबंधन यानी कि गावी के द्वारा वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। किसके द्वारा? वैश्विक वैक्सीन गठबंधन के द्वारा। और इबोला वायरस की खोज सबसे पहले कब और कहां हुई थी? वर्ष 1976 में इबोला नदी के पास। और यह इबोला नदी किस देश में? कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य में है। और अफ्रीका में फ्रूट बैट चमगादड़ इबोला वायरस के वाहक है, जिनसे पशु संक्रमित होते हैं और इसमें वायु जनित संक्रमण नहीं होता है। नवा क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा हवाई अड्डा उड़ान योजना के तहत चौवनवा हवाई अड्डा बन गया? उड़ान, इसका पूरा नाम क्या है? उड़े देश का आम नागरिक। और इस योजना के तहत चौवनवा हवाई अड्डा बन गया है हिसार हवाई अड्डा। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है हिसार हवाई अड्डा। और यहां आप देख सकते हैं दोस्तों, हाल ही में हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर ने यह झंडी दिखाकर इसको रवाना भी किया। 14 जनवरी 2021 को हिसार हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया और हिसार हवाई अड्डे की पहली उड़ान को हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर ने हरी झंडी दिखाई। हाथ में हरी झंडी तो नहीं है, लेकिन झंडी दिखाई।
और पहली फ्लाइट को चंडीगढ़ से हिसार एयरपोर्ट के लिए रवाना किया गया और इस उड़ान को हरी झंडी दिखाकर क्षेत्रीय संपर्क योजना यानी कि उड़े देश का आम नागरिक के तहत रवाना किया गया है। हिसार चंडीगढ़ हिसार मार्ग को airline aviation connectivity and infrastructure developers private limited को दिया गया है। अब इस नई फ्लाइट के साथ हिसार से चंडीगढ़ के बीच की यात्रा का समय चार घंटे पचास मिनट लगता था, लेकिन अब घटकर रह जाएगा 45 मिनट। भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने 27 अप्रैल 2017 को उड़ान स्कीम के तहत शिमला से दिल्ली की पहली फ्लाइट का उद्घाटन किया था। यहां पर पढ़िए, उड़े देश का आम नागरिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सस्ती दर वाली राज्यीय कनेक्टिविटी योजना का उद्घाटन किया है, यानी कि उड़े देश का आम नागरिक। तो उड़ान योजना की बात करें, उड़ान योजना का उद्देश्य क्या है? क्षेत्रीय हवाई मार्गों द्वारा आम लोगों को सस्ते और सुलभ हवाई यात्रा का लाभ उपलब्ध कराना। और वर्ष 2024 तक 100 हवाई अड्डों या तो वाटरड्रोम, हेलीपोर्ट विकसित करने का भी लक्ष्य रखा गया है। दसवां क्वेश्चन, हाल ही में भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी कि आईएमडी ने अपना 145वां स्थापना दिवस कब मनाया? हमारे भारत देश के इंडिया मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने अपना 145वां स्थापना दिवस मनाया 15 जनवरी को, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 15 जनवरी। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने 15 जनवरी 2021 को अपना 145वां स्थापना दिवस मनाया। और भारत मौसम विज्ञान विभाग की स्थापना वर्ष 1875 में ब्रिटिश भारत में की गई थी। वर्ष 2020 में विश्व मौसम संगठन ने भारत मौसम विज्ञान विभाग की सात वेधशालाओं को भी मान्यता प्रदान की है। और आईएमडी, जिसका पूरा नाम यदि Examination में पूछ लिया जाए तो आईएमडी का पूरा नाम होता है इंडिया मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, हिंदी में कहे तो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग। और भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की स्थापना 1875 में कोलकाता में इसके मुख्यालय के साथ की गई थी, लेकिन बाद में इसे 1905 में शिमला, 1928 में पुणे और फिर 1944 में दिल्ली स्थानांतरित कर दिया गया। यानी कि वर्तमान में आईएमडी का हेडक्वार्टर दिल्ली में स्थित है। ग्यारहवां क्वेश्चन, तिरुवल्लुवर कौन थे? दोस्तों, तिरुवल्लुवर एक जाने माने कवि एवं दार्शनिक थे, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है कवि और दार्शनिक कौन? तिरुवल्लुवर। और हाल ही में सुर्खियों में क्यों आए? क्योंकि 15 जनवरी 2021 को तिरुवल्लुवर दिवस मनाया गया और यह तमिलनाडु में पोंगल समारोह के एक भाग के रूप में मनाया जाता है। तिरुवल्लुवर एक प्रसिद्ध कवि और दार्शनिक थे।
तिरुवल्लुवर थिरुक्कु नामक रचना के लिए जाने जाते हैं और यह नैतिकता, प्रेम, आर्थिक और राजनीतिक मामलों पर दोहों का एक संग्रह है थिरुक्कु। और पहला तिरुवल्लुवर दिवस 1935 में 17 और 18 मई को मनाया गया था। और तिरुवल्लुवर की बात आगे करें तो वल्लुवर कोटम नामक एक मंदिर स्मारक चेन्नई में वर्ष 1976 में बनाया गया था। इमेज में देख सकते हैं बहुत ही बड़ा यह स्मारक। और मंदिर स्मारक एशिया में सबसे बड़े सभागारों में से एक है, यानी कि एक बहुत बड़ा सभागार यहां पर स्थित है। और कन्याकुमारी में थिरुवल्लुवर की 133 फुट ऊंची प्रतिमा भी है। थिरुवल्लुवर की 133 फुट ऊंची प्रतिमा भी यहां पर है। कहां पर? कन्याकुमारी में। बारहवां क्वेश्चन, निम्न में से किस खेल का आविष्कार जेम्स नाइस्मिथ ने किया था? जेम्स नाइस्मिथ ने दोस्तों बास्केटबॉल खेल का आविष्कार किया था, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बास्केटबॉल। लेकिन यह क्वेश्चन करंट अफेयर में क्यों आया? क्योंकि हाल ही में दोस्तों जेम्स नाइस्मिथ का डूडल बनाकर गूगल ने याद किया। गूगल ने 16 जनवरी को जेम्स नाइस्मिथ को सम्मानित करने और उनकी विरासत का सम्मान करने के लिए एक डूडल बनाकर प्रदर्शित किया था। आपने भी यह देखा होगा आपके मोबाइल में। और जेम्स नाइस्मिथ एक कनाडाई अमेरिकी डॉक्टर, प्रोफेसर, कोच और शारीरिक शिक्षक थे। उन्होंने बास्केटबॉल के खेल का आविष्कार किया था। बास्केटबॉल के खेल का आविष्कार किया था, नाम मत भूलिएगा, जेम्स नाइस्मिथ। और जेम्स नाइस्मिथ का जन्म 6 नवंबर 1861 को कनाडा के ओंटारियो में हुआ था और उनके सम्मान में स्प्रिंगफील्ड मैसाचुसेट्स में Naismith Memorial Basketball Hall of Fame की स्थापना की गई थी। और निधन 28 नवंबर उन्नीस सौ उनचालीस को अमेरिका के कंसास के लॉरेंस में हुआ था। तेरहवां क्वेश्चन, हाल ही में फेसलेस पेनाल्टी स्कीम 2021 किसने शुरू की है? फेसलेस पेनाल्टी स्कीम 2021 शुरू की है सीबीडीटी ने, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है सीबीडीटी। पूरा नाम क्या होता है? Central Board of Direct Taxes. केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने अपने फेसलेस मूल्यांकन कार्यक्रम के तहत आयकर से संबंधित जुर्माना अधिरोपित करने से जुड़े मुद्दों के लिए फेसलेस पेनाल्टी स्कीम 2021 शुरू की है। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? करदाताओं और आयकर विभाग के बीच मानवीय इंटरफेस को पूर्णतः समाप्त करना है। इस प्रणाली में कर अधिकारी के समक्ष उपस्थित होने की आवश्यकता नहीं होगी। और जब बात करते हैं सीबीडीटी की, पूरा नाम बताया Central Board of Direct Taxes. और सीबीडीटी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? प्रमोद चंद्र मोदी। नाम मत भूलिएगा, प्रमोद चंद्र मोदी सीबीडीटी के वर्तमान अध्यक्ष। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, भारत में 15 जनवरी को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है?
15 जनवरी को भारत में थल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है प्रतिवर्ष। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी थल सेना दिवस। लगभग सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। इनमें से कुछ सब्सक्राइबर फ्रेंड के नाम लेना चाहूंगा, वो है भूमिका मोदी, अक्षय कुमार, सुलेंद्र नायक, अजीत सिंह, वनराज सिंह डाबी, रंजना कुमारी, कल्याणी साहिल, लोकेश कुमार। इन सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। भूमिका बागिया, विनय कुमार, राजेश पारगी और सोलंकी परेश कुमार, वो लिखते हैं, कंप्लेन करते हैं कि सर मैं डेली आपका वीडियो देखता हूं और कमेंट का आंसर भी लिखता हूं, लेकिन मेरा नाम आपने नहीं लिया। सॉरी फ्रेंड्स, हम आज आपका नाम ले रहे हैं। सोलंकी परेश कुमार, आप वीडियो देखना जारी रखें। मंजू कुशवाहा, एंजल कोरडिया, ब्रिजराज सिंह वाला, इन सभी दोस्तों का आंसर बिल्कुल सही। MSV warriors, Jasmine Patel, Pujaba S Jadeja, Sonal Nadoda, Nitesh Kumar, Chausla Sagar भाई, आकाश लिंबाचिया और अमित त्रिवेदी। सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर। पाथेर पांचाली, चारुलता, घरे बायरे जैसे यादगार फिल्मों के निर्माता कौन है? आपको भी पता है, हाल ही में फिल्म फेस्टिवल इक्यावनवा अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा के पणजी में शुरू हो चुका है और इसीलिए यह क्वेश्चन मैंने आज आपको पूछा है। पाथेर पांचाली, चारुलता, घरे बायरे जैसे यादगार फिल्मों के निर्माता कौन है? सही आंसर चुनकर नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर देना मत भूलिएगा। और वीडियो वाकई में आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तो आपके दोस्तों को इस वीडियो की लिंक फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।